वालमिक जी महरशी वालमिक जी से पूछा गया कि आपको सबसे ज़्याधा प्रभावत किस ने किया इन पांचों में से महरशी वालमिक जी ने आखों में आशु भर करके कहा किराम जी का चरित्र बहुत महाल है लेकिन सीता आयास चरिता महत शभी में अगर मुझे ज़्यादा सबसे महत पून गर्मा पून चरितर किसी का है तो मुझे वो सीता जी का चरितर लगता है बालमी कि रामान में जब भगवान शिराम जी ने कहा कि सीता जी एक वारत में पर इच्छा और देनी पड़ेगी चीता जी ने कहा मैं अंतम पर इच्छा दी और शिता जी ने है कहा कि यदि मैं वास्त्व पतिवर्तानारी हूं तो विवरम दातु मरहती है भवानी है जगदंबे है पर्थवी मा मुझे तुम जगए दी दो और उन्होंने कहा कि यदि आज भी मैं उतना ही राम जी से प्रेम करती हूँ जितना शुरू से करती रही हूँ तो यहे विबरम दातु मर्यती तीन बार ये सब्दकापी हो गया है लेकिन अंत में सीता जी ने एक इतनी कड़ी बात कह दी कि प्रत्वी को फटना पड़ा सीता जी के लिए और उन्होंने कहा कि ये जी राम हिर्दे से आज भी मुझे उतना ही चाहते हो जितना वो सुरू में चाहते थे ये बात सत्य है तो हे मा तुम मुझे बिबरम दातु मर इस वात को प्रत्वी माता जुटला नहीं सकते थी कि राम आज भी तुम से उतना ही प्रेम करते हैं इसलिए भूम जाने विवर्द या साक्षात भगवती आये और जानकी जी को लेकर कि गई इसलिए उन्होंने लिखा सीता आयास चरितम मानि राम की मर्यादा को स्थापत एक सब्द के द्वारा कर गई जानकी जी कि यदि वो आज भी उतना श्री कहने का अतातपरी यह है कि श्री जानकी बल्लभो विजयते में जानकी सब्द का अतातपरी भी ज्ञान वैराग से युक्त जानकी है